तो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel farming simulator YouTube channel पर। मैं मुकेश यादव सभी दर्शक, सभी किसान मित्रों को नमस्कार करता हूँ। किसान साथियों, कैसे करें लहसुन की खेती और इस लहसुन की खेती में अधिक उत्पादन कैसे प्राप्त कर सकते हैं, यही जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से उपलब्ध होने वाली है। किसान साथियों, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है क्योंकि किसान साथियों इस विषय पर इस वीडियो में मैं थोड़ी विस्तृत जानकारी देना चाहता हूं, इसलिए सभी मेरे किसान भाइयों से निवेदन है कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप न करें और पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य देखिएगा। किसान साथियों, लहसुन की बुआई का समय, लहसुन की बुआई हम कैसे करें, लहसुन की सिंचाई कितनी करनी चाहिए और हमें खरपतवार नियंत्रण के लिए क्या-क्या करना चाहिए, साथ ही साथ किसान साथियों इसमें कितना खाद की आवश्यकता होती है और इसकी बुआई का समय, इसके निंदाई गुड़ाई का समय, साथ ही साथ किसान साथियों इसकी जो निकालने का समय कब तक हमें होता है, यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। इसलिए सभी किसान मित्रों से निवेदन है कि वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और मेरे अन्य किसान मित्रों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस प्रकार की जानकारी प्राप्त होती रहे। चलिए किसान साथियों, बात करते हैं लहसुन की बुआई का समय की। किसान साथियों, लहसुन की बुआई का समय की अगर बात करूँ तो अक्टूबर नवंबर में इसकी जो है बुआई की जाती है। किसान साथियों, वैसे तो इसकी जो है 15 अक्टूबर से 15 नवंबर तक का जो समय है वह सर्वश्रेष्ठ इसकी बुआई का माना गया है, लेकिन कई बार किसान साथी कुछ कारणवश से जो है पूरे नवंबर में भी इसकी बुआई कर सकते हैं। साथ ही साथ बात करूँ किसान मित्रों इसकी मिट्टी की, यानी कि कौन सी मिट्टी में जो है लहसुन का जो है उत्पादन अच्छा होता है और इसकी जो बुआई हम कौन सी मिट्टी में करें ताकि हमें अच्छा उत्पादन भी मिल सके। किसान साथियों, इसकी मिट्टी की अगर बात करें तो यह दोमट मिट्टी में सर्वश्रेष्ठ जो है इसका उत्पादन मिलता है और यह दोमट मिट्टी में जो इसका कंद है, इसकी साइज है, इसका वज़न है, वो काफ़ी अच्छा निकलता है। इसलिए जो है इसकी दोमट मिट्टी में ही हम बुआई कर सकते हैं ताकि हमें अच्छा उत्पादन मिले। वहीं किसान साथियों बात करूं इसकी बुआई करते समय हमें जो है दो से तीन अच्छी गहरी जुताई कर लेनी चाहिए। अगर हम खेत में इसकी बुआई करते हैं तो हमें जो है अच्छे जो खेत की जब हमें दो से तीन गहरी जुताई करने के बाद मिट्टी को भुरभुरा एवं बारीक कर लेना चाहिए ताकि हमारी जो बुआई है वो सही से जो है खेत में हो सके। किसान साथियों, अगर इसकी खाद की अगर बात करें किसान साथियों तो एक बीघे के लिए जो है हमें पाँच टन गोबर की खाद की आवश्यकता होती है। वहीं किसान साथियों पंद्रह 25 किलो नाइट्रोजन 15 किलो फास्फोरस और पोटास एवं सल्फ़र का जो है उपयोग हम इसकी बुआई करते समय खेत में अच्छी तरह हमें मिला देना चाहिए। किसान साथियों, बात करें पौधे से पौधे की दूरी की। अगर किसान साथियों हमें लहसुन हाथों से लगाते हैं, किसान साथियों क्या होता है कि अभी कई जो मशीनें चल पड़ी है या सीडिल कह सकते हैं, सीडिल जो है लहसुन की चल पड़ी है जो कि मज़दूरों का अभाव होने के कारण, तो उसके जो है हमारी बुआई कई किसान भाई मशीन से भी करते हैं, ट्रैक्टर की जो मशीनें रहती हैं, लेकिन सबसे अच्छा जो इसकी बुआई का जो रहता है तरीका वो हाथों से हम जो लगाते हैं वही सर्वश्रेष्ठ माना गया। तो किसान साथियों, अगर हम पौधे से पौधे की अगर दूरी की बात करें तो 10 सेंटीमीटर जो है हम पौधे से पौधे की जो है लहसुन की बुआई का जो है दूरी ले सकते हैं। वहीं किसान मित्रों, अगर बात करूँ कतार से कतार की दूरी तो 15 सेंटीमीटर हम इसकी जो है कतार से कतार की दूरी ले सकते हैं। साथ ही साथ किसान साथियों, अगर बात करें लहसुन की बुआई करते समय कंद की मात्रा की, किसान साथियों अगर हम इसकी कंद की अगर मात्रा की अगर बात करेंगे कि एक बीघे के लिए हमें कितना कंद की आवश्यकता होती है। किसान साथियों, एक बीघे के लिए हम 130 से 150 किलो कंद पर्याप्त माना गया है एक बीघा के लिए। और किसान साथियों, अगर एक हेक्टेयर की अगर बात करें चार बीघे के लगभग की, तो किसान साथियों एक हेक्टेयर के लिए पाँच से छः कुंटल, पाँच से छः कुंटल शुद्ध लहसुन का कंद कली वाला हम ले सकते हैं, जो कि पर्याप्त माना गया है। बात करूँ किसान साथियों इसके खरपतवार नियंत्रण की, तो किस खरपतवार नियंत्रण के लिए हम तीन तरीके से जो है खरपतवार नियंत्रण कर सकते हैं। लहसुन की फसल में हम तीन प्रकार से जो खरपतवार नियंत्रण करते हैं, उसमें सर्वप्रथम आता है नंबर एक पर आता है प्रथम सिंचाई करने से पहले। किसान साथियों, अगर हम प्रथम सिंचाई करने से पहले अगर हमारा कंद खेत में हमने लगा दिया है, उसके बाद जब हम पहला पानी छोड़ते हैं या लगाते हैं, उस समय हमें जो है पेंडी मिथाइल तीस प्रतिशत इसी से जो आती है उसका जो है सूखे में स्प्रे कर दें और उसके बाद प्रथम सिंचाई कर दें। उससे किसान साथियों 40 दिन तक का जो है खरपतवार नियंत्रण अच्छे से हो जाता है। नंबर दूसरे पर आता है किसान साथियों, सिंचाई करने के बाद दो से तीन सिंचाई करने के बाद जब खरपतवार हमारा निकल आता है तो किसान साथियों ऑक्सीफ्लोरोफेन का जो है हम स्प्रे करें, उससे जो है हमारा उगा हुआ जो खरपतवार वो नष्ट हो जाएगा और हमारी लहसुन की जो फसल है वो बच जाती है। नंबर तीन पर आता है किसान साथियों हाथों से खरपतवार नियंत्रण करना। हाथों से खुरपी की एवं अन्य जो है तरीके रहते हैं उसको हाथों से जो है हम उसको निंदाई गुड़ाई करके कर सकते हैं। नंबर अब आता है सिंचाई का। तो किसान साथियों, हमें सिंचाई की जो आवश्यकता पड़ती है लहसुन की फसल में, वह प्रथम सिंचाई हम बुआई से तुरंत बाद कर दें, यानी कि एक या दो दिन के अंदर हम सिंचाई कर दें। नंबर दूसरी सिंचाई आती है आठ से दस दिन के अंदर। जी हाँ दोस्तों, अगर हम दूसरी सिंचाई अगर करते हैं तो आठ से दस दिन के अंदर हमें दूसरी सिंचाई कर देना चाहिए। अगली एवं तीसरी सिंचाई पंद्रह से बीस दिन के अंदर अंदर हमें करनी होती है। वहीं किसान साथियों, क्रमशः जब हम सिंचाई करते रहते हैं तो हमें नमी का भी ध्यान रखना होता है कि खेत में ज़्यादा नमी ना रहे, तभी हम जो है लहसुन की फसल में सिंचाई करें। वहीं किसान साथियों, मौसम का भी हमें ध्यान रखना रहता है कि अगर ठंड ज़्यादा है, कोहरा ज़्यादा है तो किसान साथियों हमें थोड़ा ज़्यादा लंबा समय लेते हुए सिंचाई करनी चाहिए। वहीं किसान साथियों, फरवरी और मार्च में फिर हमें जो है 10 से 12 दिन के अंदर अंदर लहसुन की फसल में सिंचाई करनी रहती है, क्योंकि उस समय फिर से जो है गर्मी एवं टेम्परेचर टेम्परेचर की अगर बात करें तो वो बढ़ जाता है। वैसे किसान साथियों, अगर बात करूँ कुल सिंचाई की तो 10 से 12 सिंचाई लहसुन की फसल में पर्याप्त मानी गई है। वहीं किसान साथियों, बात कर लेते हैं लहसुन की फसल में रोग नियंत्रण की। किसान साथियों, मुख्यतः इसमें लहसुन की फसल में अगर रोग की बात करूँ तो थ्रिप्स, झुलसा रोग, साथ ही साथ जड़ जड़ गलन रोग जो है इसमें मुख्य तरह से देखे गए हैं। वहीं किसान साथियों, अगर बात करूँ थ्रिप्स और झुलसा रोग की तो इसके लिए आपको मार्केट में कई प्रकार की दवाइयाँ मिलती हैं, उसका स्प्रे करने से ये सब। वहीं इन रोगों के बारे में यूट्यूब चैनल, इसी यूट्यूब चैनल पर कई प्रकार के वीडियो अपलोड किए गए हैं, उनको अगर आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो वो देख सकते हैं। वहीं साथ ही किसान साथियों, अन्य कोई समस्या हो तो आप नीचे वीडियो के कमेंट बॉक्स में अवश्य कमेंट कर कर भी आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगली बात करूं किसान साथियों फसल तैयारी समय की। किसान साथियों, फसल तैयारी समय की अगर बात करें, मुख्यतः जो है इसका फसल तैयारी का जो समय रहता है वो 150 से 160 दिन में जो है लहसुन की जो फसल तैयार हो जाती है। लेकिन किसान साथियों, कोई किस्म जो है अलग-अलग किस्म होने के कारण 5 से 10 दिन का जो है अंतराल भी हो सकता है। तो किसान साथियों, मुख्य रूप से जो है 150 से 160 दिन में जो है फसल तैयार हमारी हो जाती है। वहीं किसान साथियों, फसल निकालते समय जो सावधानियां हमें रखनी रहती है वो यह होती है किसान साथियों की फसल की अगर जब हम निकालते हैं तो सबसे प्रथम तो यह ध्यान रखें कि हमारा कंद जो है वो फूटे टूटे ना। हाथों से निकालना ही सर्वश्रेष्ठ जो है लहसुन की फसल का जो है माना गया है। लेकिन किसान साथियों, समय का अभाव एवं मजदूरी की जो कमी होती है उसके कारण जो कई किसान भाई अपने ट्रैक्टर से कल्टीवेटर द्वारा भी जो है लहसुन का कंद निकाल सकते हैं।
वहीं साथ ही किसान साथियों, अगर लहसुन की हमारी अच्छी जो क्वालिटी देखना है तो किसान साथियों इसकी लहसुन का जो गांठ बाँध देते हैं, यानी कि पूला बना देते हैं और अच्छे से जो है इसकी गठरिया बांधकर कंद को नीचे रखते हुए और तने को ऊपर रख कर चार से पाँच दिन या छः दिन हमें इसको सुखा लेना चाहिए। उससे जो है हमारे लहसुन की क्वालिटी सफ़ेद होना ये सारी जो है अच्छी देखी गई है। किसान साथियों, बात करूँ इसके भंडारण की तो लहसुन का भंडारण सर्वश्रेष्ठ जो है किसान साथियों रस्सी की सहायता से अपनी पुले को या गांठ को जो है हवादार स्थान पर लटका दें। उससे जो है काफ़ी मजबूत यानी काफ़ी लंबे समय तक जो है लहसुन का हम स्टोरेज कर सकते हैं। जैसे किसान साथी कई जो है कट्टी जो आती है, कट्टा जो आता है जाली का, उसमें भी जो है काट कर जो भी स्टोरेज इसका कर सकते हैं। लेकिन सर्वश्रेष्ठ जो स्टोरेज इसका भंडारण होता है वो रस्सी पर जो है जिस प्रकार चित्र में दिखाया गया है, यही सर्वश्रेष्ठ इसका भंडारण देखा गया है। अब बात कर लेते हैं कटाई करते वक्त सावधानी। किसान साथियों, कटाई करते वक्त सावधानी यही रखनी है कि आप पाँच सेमी का जो इसका पौधा रहता है उसको छोड़कर बाकी पौधे को जो है कंद से हटा दें। ऐसा करने से कंद काफ़ी मजबूत और अच्छा माना जाता है। तो किसान साथियों, एकमात्र यही सावधानी हमें कटाई करते वक्त रखनी है। जो कंद हम, जो पौधे से जो हम कंद जो काटते हैं उसका जो है पाँच सेंटीमीटर का जो हमारा कंद से पौधा रहता है उसको बड़ा ही काटे, जैसा कि हम चित्र में देख पा रहे हैं। ऐसा करने से कलियां बिखरना, पौध कंद का मरना, ये सारी समस्याएं दूर रहती है। तो किसान साथियों, आशा करता हूं कि विस्तृत जानकारी आपको अवश्य पसंद आई होगी। किसान साथियों, यूट्यूब चैनल पर इसी प्रकार की जानकारी प्राप्त करने के लिए यूट्यूब चैनल की सब्सक्राइब यानी कि लाल अक्षर में सदस्यता जरूर ले लें, ताकि आपको आने वाले वीडियो के सारे नोटिफिकेशन प्राप्त होते, होते रहें और यूट्यूब चैनल की सारी जानकारी एक एक कर कर आपको प्राप्त होती रहे। इसी के साथ सभी किसान मित्रों को जय जवान, जय किसान, जय हिंद।